और chhattisgarh congress के आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर जारी पूर्व सीएम डॉक्टर रमन सिंह के Video पर BJP की प्रतिक्रिया भी आ गई। Congress ने Video में डॉक्टर रमन सिंह पर तीखा हमला किया। इसमें चुनावों से पहले उनके BJP के जीत के दावे और हार के बाद इसकी जिम्मेदारी लेने का फुटेज आपने देखा। BJP ने कहा कि ये तो निम्न स्तर की राजनीति है। Congress नेताओं को 2003, 2008 और 2013 के बयानों को भी देखना चाहिए। ऐसे ही दावे लोकसभा चुनाव को लेकर सोनिया गांधी और राहुल गांधी के भी निकल जाएँगे। वहीं दूसरी तरफ Congress ने Video को सही ठहराया।
देखिए, प्रत्येक चुनाव में जो दल होता है उसके कार्यकर्ता और उसके नेता पूरी ताकत के साथ में चुनाव लड़ते हैं और उनको विश्वास रहता है कि उस चुनाव को जीतेंगे, और इसलिए वो पूरे विश्वास के साथ में इस बात को कहते हैं कि उस चुनाव को जीतेंगे। परिणाम किसी एक पक्ष में ही जाता है। लेकिन ये Congress यदि प्रश्न कर रही है इस तरह का, पुराने 2003, 2008, 2013 के Video निकालकर देखना चाहिए कि उन्होंने क्या दावा किया था कि प्रदेश में 2003, 8, 13 में कौन सरकार बनाने जा रहा है। तो क्या वो फिर से इस बार की जवाबदारी लेंगे या पूरी ताकत के साथ में कहेंगे कि वो चुनाव जीत रहे हैं? तो मुझे लगता है कि चुनाव में परिणाम जनता के हाथ में रहता है। जनता जिसको समर्थन करती है उसके पक्ष में ये चुनाव आता है। मैं तो राहुल गांधी जी की बात कर लें या फिर सोनिया गांधी की बात करें, उन्होंने भी दावे किए थे कि हम 2014 में सरकार बना रहे हैं, 2019 में सरकार बना रहे हैं। क्या हश्र हुआ Congress का? इसलिए यदि Congress का वक्तव्य इतने छोटे और निम्न स्तर का बयान इस तरह का आता है तो मुझे लगता है कि Congress की मानसिकता को सोचा समझा जा सकता है।
ये 2018 विधानसभा में हम तीन चौथाई बहुमत के साथ आए थे। उसके बाद चार उपचुनाव हुआ, चारों में हम जीते। और जैसा कि हमारी सोशल मीडिया टीम ने जो Video जारी किया उसमें रमन सिंह चारों विधानसभा उपचुनाव में जीत का दावा करते नजर आ रहे हैं। और रिजल्ट क्या है आपको ही पता है, पूरे प्रदेश को पता है। तो भारतीय जनता पार्टी को अब chhattisgarh की जनता ने स्पष्ट तौर पर नकार दिया है और एक बार नहीं नकारा है, बार बार नकारा है। उपचुनाव में नकारा है, नगर निगम चुनाव में नकारा है, जिला पंचायत में नकारा है। तो अब भारतीय जनता पार्टी यहाँ अपना अस्तित्व खो चुकी है और भारतीय जनता पार्टी के नेता और खासकर रमन सिंह जी अब मीडिया के माध्यम से चर्चा में जिंदा रहने के लिए आए दिन उटपटांग बयान देते हैं।